हमारे द हिंदू न्यूज़पेपर में एक और रेलिवेंट आर्टिकल है जिसको बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते। GS paper number three economy के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर बात की जा रही है कि जो आजकल बहुत सारे ऑनलाइन ऐप आ चुके हैं, ऐसे एप्लीकेशंस जो आपको लोन दे रहे हैं सस्ते सस्ते दामों में और लोगों को उसी लोन के लालच में फंसा लेते हैं। तो ऐसे दोस्तों ऑनलाइन फ्रॉड लोन प्रोवाइड करवाने वाले ऐप्स के ऊपर में पूरी तरह से निगरानी रखी जाएगी FSDC के थ्रू। FSDC क्या है? यह है financial stability and development council. इसकी रिसेंटली मीटिंग हुई है इक्कीस फरवरी को, जिस वजह से यहाँ पर यह न्यूज़ में है। ठीक है, तो एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है और मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है। कई सारे डेटा यहाँ पर प्रोवाइड करवाया गया है। तो खबरों में क्या है, न्यूज़ क्या है हमारे पास में? न्यूज़ यहाँ पर यह है कि दोस्तों अभी financial stability and development council की अट्ठाईसवीं मीटिंग होती है। इस अट्ठाईसवीं मीटिंग के अंदर में जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन जी, जो कि ऑब्वियस सी बात है इस मीटिंग को चेयर भी करती हैं, इस बॉडी को चेयर भी करती हैं, तो इन्होंने यहाँ पर जितने भी हमारे फाइनेंशियल सेक्टर के रेगुलेटर हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, उनसे बोला है कि भाई आप तुरंत स्टेप्स उठाओ और ये चेक करो जितने भी फ्रॉड एप्लीकेशंस आ चुके हैं मार्केट के अंदर में, जो फ्रॉड तरीके से स्कैम कर रहे हैं ऑनलाइन, यहाँ पर ऐप्स के थ्रू यहाँ पर लोन प्रोवाइड करवा रहे हैं गलत तरीके से, ऐसे कंपनियों को फटाफट बंद करो, ऐसे एप्लीकेशंस के ऊपर में तुरंत निगरानी रखो। तो ये पर्टिकुलर मैटर जो है अभी न्यूज़ में आ चुका है। तो इसी आर्टिकल के बेसिस पर हम समझेंगे, न्यूज़ की समरी समझेंगे, डिजिटल लेंडिंग का मामला क्या है वो समझेंगे, और ये जो पर्टिकुलर ग्रुप है ये क्या है इसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट इस बॉडी से संबंधित क्वेश्चंस दोस्तों बन सकते हैं। Financial stability and development council नाम से ही पता चल रहा है, जब हम बात करते हैं फाइनेंस की यानी कि पैसों से संबंधित मैटर की बात कर रहे हैं, तो ऐसे मैटर को स्टेबल और उसके मैटर से संबंधित जितने भी यहाँ पर इश्यूज हैं उसको हैंडल करने का काम करता है ये। है क्या दोस्तों? तो ये एक ऐसी बॉडी है जो कि स्टैचुरी बॉडी है, ठीक है। अब सॉरी स्टैचुरी बॉडी नहीं है, वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पर ध्यान रखना, मैंने स्टैचुरी बॉडी बोल दिया। स्टैचुरी बॉडी मतलब कि किसी कानून से बनाई गई हो, लेकिन ये किसी एक्ट से थोड़ी ना बनाई गई है, ठीक है। तो सीधा यहाँ पे सरकार ने इस बॉडी को बना लिया, ये स्टैचुरी बॉडी नहीं है, ध्यान रखना, क्वेश्चन बन सकता है, यहीं पर कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है। और 2010 में इस बॉडी को हमने बनाया था, ठीक है। बाकी दोस्तों इस बॉडी को हमने कौन से डिपार्टमेंट के तहत बनाया है, तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर जो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स है उसी के तहत इसको रेडी किया गया है। बाकी बैकग्राउंड की बात करेंगे, हुआ ये था क्योंकि 2010 में इस बॉडी को क्यों बनाया गया, क्योंकि 2008 का समय तो पता होगा, 2008 में दुनिया भर में एक फाइनेंशियल क्राइसिस चल रहा था। तो जितने भी हमारी सरकारें हैं, ऑर्गेनाइजेशंस थी दुनिया भर की, वो बहुत ही ज़्यादा प्रेशर में थी कि भाई जितने भी इकॉनमी है उसको हम रेगुलेट कैसे करें, कंट्रोल कैसे करें। फिर उसी समय पर जो रघुराम राजन थी, रघुराम राजन कमेटी थी, इन्होंने यहाँ पर अपना रिकमेंडेशन दिया कि भाई हमारे पास में इस तरीके की जो भी फाइनेंस से संबंधित जो इरेगुलरिटीज़ हो रही हैं, जो दिक्कतें हैं, उनको रेगुलेट करने के लिए, हैंडल करने के लिए एक बॉडी होनी चाहिए। इंडिया के पूरे फाइनेंशियल सिस्टम को रिप्रेजेंट करने के लिए एक बॉडी होनी चाहिए। ये बेसिकली रिकमेंडेशन आया जिसके बेसिस पर, जिसके परिणाम स्वरूप अगर आप देखोगे तो FSDC नाम की जो बॉडी है वो बनाई गई। और यही बॉडी क्या करती है, अब हमारे फाइनेंशियल सेक्टर से संबंधित जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उनको कंट्रोल करने का काम करती है। इस बॉडी के कॉम्पोजिशन की बात करेंगे, यानी कि इसमें कितने कितने लोग हैं, कितने मेंबर्स हैं, तो सबसे पहली जो दोस्तों बात आती है चेयरपर्सन की। तो चेयरपर्सन में हमें ध्यान रखना है कि इस बॉडी, जब बात हो रही है फाइनेंस की, तो जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं वही यहाँ पर इसकी चेयरपर्सन होती हैं। जैसे आज के समय पर निर्मला सीतारमन जी, जो कि यहाँ पर आज के समय की फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया देखने को मिलती हैं। ठीक है, क्लियर हो गया दोस्तों। बाकी ये चेयरपर्सन के पास में ये भी पावर है कि वो किसी भी व्यक्ति को जो लगे यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है, वो अपने मीटिंग्स, इस पर्टिकुलर बॉडी के मीटिंग्स में बुला सकते हैं। तो इसके चेयरपर्सन तो हो गए हमारे फाइनेंस मिनिस्टर। अब बाकी सारे सदस्यों की बात करें इस बॉडी के, तो बाकी सारे मेंबर में सबसे पहले रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर हो गए, दूसरा यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के सेक्रेटरी हो गए, तीसरा डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज के सेक्रेटरी, फिर चौथा मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर के सेक्रेटरी, देन पांचवा ministry of electronics and information technology के सेक्रेटरी हो गए, फिर उसके बाद में मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हो गए। उसके बाद जो सेबी है, securities and exchange board of India, stock market को रेगुलेट करने वाली बॉडी, उसके चेयरमैन हो गए। देन उसके बाद में insurance regulatory and development authority of India के चेयरमैन हो गए, pension fund regulatory development authority of India के चेयरमैन हो गए, insolvency and bankruptcy board of India के चेयरमैन हो गए। तो ये सभी लोग दोस्तों यहाँ पर इस बॉडी के अंदर में मेंबर से ध्यान रखना। तो चेयरपर्सन हो गए अलग और बाकी सारे ये इस बॉडी में मेंबर्स होते हैं। इस मेंबर का सेक्रेटरी कौन होता है, तो दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के तहत जो एडिशनल सेक्रेटरी यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो एडिशनल सेक्रेटरी हो गए डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के, वो यहाँ पर इसके एक एडिशनल सेक्रेटरी के तौर पर देखने को मिलते हैं। बाकी यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इसका मैटर क्या डिस्कस करते हैं, फंक्शंस क्या हैं, तो ये तो अभी हम समझ ही चुके हैं भाई, ऐसी जो फाइनेंशियल संबंधित इरेगुलरिटीज़ है उसको हैंडल करना। अभी इनके पास में मैटर कौन सा है इस बॉडी के पास में, डिजिटल lending का, कि भाई जो भी यहाँ पर ऑनलाइन तरीके से फ्रॉड लोन प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं, फिर लोगों को दिक्कतों में डाला जा रहा है जानबूझकर, ऐसे केसेस को तुरंत रोको, ऐसे एप्लीकेशंस को बैन करो, ऐसे एप्लीकेशंस को ढूंढो, उनकी लिस्ट तैयार करो। तो ये बात हो गई। अब बात है डिजिटल lending एग्जैक्टली होता क्या है दोस्तों। तो digital lending basically online basis पर उधार प्रोवाइड करवाना, ऑनलाइन यहाँ पर उधार लेन देन चल रहा है, वो यहाँ पर डिजिटल lending कहलाता है, सिंपल सी बात है। अब इसमें होता क्या है, डिजिटल lending में क्या क्या चीज़ें होती हैं, एक पूरा तरीके से वेबसाइट तैयार किया हुआ है, मोबाइल एप्लीकेशंस हैं, टेक्नोलॉजी यहाँ पर यूज़ की जा रही हैं, है ना। और ये जो एप्लीकेशंस है लोगों को कॉन्टैक्ट करते हैं, कॉन्टैक्ट करके पूछते हैं यहाँ पर कि भाई आपको क्या पैसों की ज़रूरत है, तो उसके बेसिस पर यहाँ पर ये लोन प्रोवाइड करवाते हैं। और ऐसा नहीं है बड़े बड़े लोन्स प्रोवाइड करवाएं, नहीं, छोटे छोटे लोन, दस हज़ार, दो हज़ार से लेकर दस हज़ार तक के लोन, बीस हज़ार तक के लोन यहाँ पर ये देने का काम करते हैं।
ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर इसी डिजिटल लेंडिंग को कहीं ना कहीं कंट्रोल करने की, रेगुलेट करने की ज़रूरत है इंडिया में। रीज़न यहाँ पर यह है क्योंकि इंडिया में इस प्रकार के कई सारे अवैध तरीके के एप्लीकेशंस आ चुके हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की ऑलरेडी 2022 की एक रिपोर्ट है जिसके तहत बताया गया पूरे दुनिया में भारत इकलौता ऐसा देश है जहां पर इस तरीके से जो फ्रॉड वाले लोन ऐप्स हैं इनकी संख्या बढ़ गई है। और ऐसे दोस्तों 600 लोन एप्लीकेशंस हमको मार्केट में नज़र आ रहे हैं जो इलीगल हैं। ये खुद यहाँ पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने स्टेटमेंट दिया है। तो आपने भी सतर्क रहना होगा, बच के रहना होगा, क्योंकि ये एप्लीकेशंस अपने जाल में आपको फंसा सकते हैं। जहाँ पर ये दो दो हज़ार से लेकर दस हज़ार तक के यहाँ पर यानी लो इनकम फैमिली को ये पहले टारगेट करते हैं, जिनको ज़्यादा कोई नॉलेज नहीं है, फाइनेंस की नॉलेज नहीं है, लोन की नॉलेज नहीं है, उनको यहाँ पर बहला फुसला कर इस तरीके का लोन प्रोवाइड करवा देते हैं। और अब जब लोन रिकवर करने की बात होती है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है लोन दिया है तो वो चुकाना भी पड़ेगा, तो लोन जब देते हैं तो बहुत ज़्यादा ब्याज स्तर पर यानी हाई इंटरेस्ट रेट पर देते हैं। और हाई इंटरेस्ट रेट पर देने के साथ साथ दोस्तों जब लोन रिकवर करने की बात आती है, अब सपोज सामने वाला व्यक्ति अभी इस समय पर उसकी स्थिति नहीं है लोन चुकाने की, फिर उसको हैरेस करना शुरू कर देते हैं। इतना ज़्यादा हैरेस करते हैं कि वो व्यक्ति बाद में सुसाइड अटेम्प्ट करने की कोशिश करता है। कहोगे इतना गंभीर मैटर हो जाता है? हाँ बिल्कुल। ये देखो एक रिपोर्ट यही बताती है 2021 में लगभग छः लोग ऑलरेडी आत्महत्या कर चुके हैं इसी हैरेसमेंट की वजह से। जो ये लोन वाले वापस रिकवर करने वाले एजेंट होते हैं ना, जान खा जाते हैं उसके हैरेसमेंट की वजह से। तो ये चीज़ें हो रही हैं। फिर उसके बाद यही जो एप्लीकेशंस है परमानेंट तो है नहीं, टेम्परेरी बेसिस पर चल रही हैं। और लोन देनी है तो ऑब्वियस सी बात है लोन देने के लिए सारी डिटेल लेनी पड़ती है। पैन कार्ड का डिटेल हो गया, आधार कार्ड का डिटेल हो गया, और वो सारा डिटेल जो उन्होंने कस्टमर से लिया वो सब ये बाद में शेयर कर देते हैं, कॉम्प्रोमाइज़ कर देते हैं। चाइना के पास में सारी डिटेल्स पहुंच रही होती है दोस्तों, ये आप लोग देख पाओगे। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि जब मामला इतना गंभीर है तो अभी तक क्या हमने कोई कदम नहीं उठाया इस प्रकार की डिजिटल लेंडिंग को कंट्रोल करने के लिए? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ऑलरेडी दोस्तों एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट बना रखा है और यहाँ पर बोला है कि भाई ऐसी जो कंप्लेंट्स हैं वो तुरंत दर्ज करवाई जाएंगी। अगस्त 2022 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पहली गाइडलाइंस जारी की थी इस डिजिटल लेंडिंग को लेकर। फिर लास्ट ईयर की बात है, सितंबर 2023 में जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने एक पूरी मीटिंग रखी थी इस प्रकार के digital lending illegal loan apps के ऊपर में। ऐसे ऐसे मामले को रोकने के लिए यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कई सारे स्टेप्स उठाए हुए हैं, बट प्रॉब्लम क्या है, ये रुक नहीं रहे। तो इसी के लिए फाइनली क्या किया गया, जो FSDC है जिसकी बात अभी हम कर ही रहे थे, जो पूरा मामला न्यूज़ में है, तो FSDC के स्कैनर के अंडर में आज के समय पर जो इलीगल ऑनलाइन ये लोन वाले ऐप्स हैं वो अभी न्यूज़ में आ चुके हैं, इनके अंडर में रहेंगे। अब उसके ऊपर मॉनिटरिंग की जाएगी और देखा जाएगा और ऐसे ऐप्स के ऊपर में कंट्रोल लगाया जाएगा।